मत प्रदेश के जिलाग छतरपर में ग्राम दौनी नौगाओं में डेड़ साल की दिव्यांसी पितार राजयंत कुसवहा की पुत्री जो खुद के बोरवॉल में गुरूबार को तक्रीवन साड़े तीन वजे गिर गई थी बच्ची का बोरवल में गिनने की खबर जैसे ही जन्ता के बीच में आई पिरसासन ततकाल मौके पर पहुँचा और रेस्क्यू ततकाल चालू कर दिया है मौके पर रेस्क्यू टीम एसडियम यो जन्पत नौगाओं तैसिलदार सहे पुलिस बल पहुँच चुका है पिरसासन एवं पुलिस के बड़े अधिकारी मौके पर पहुँचने के लिए रवाना हो जाते हैं वहां के कलेक्टर एवं पुलिस अधिक्छक मौके पर पहुँच कर पूरे कारी का जाजा लेते हैं लगबग 8 फुट गड़ा वहां पर खोद लिया जाता है बच्ची 15 फ से बुलाया गया है साथ ही होम गार्ड छतरपुर की टीम भी घटनाच तल पर पहुँच चुकी है मिली जानकारी के अनुसार अभी तक गड़ा तक्रिवन जेसीवी के मदस से 15 फिट खोद लिया गया रिस्क्यूट कार में गट्ती लाने के लिए बच्ची तुफसी उसे बचाने के लिए होम गार्ड छतरपुर की आर्मी एवं पुलिस दल भी बुलाया गया है मौके पर कलेक्टर संदीप सिंग अपर पुलिस अधिक्चक सचिन सर्मा छेत्रिय विधायक नीरा दीक्चित तथा पिरसासनिक अधिकारी रेस्क्यू कार के मौके पर उपस्तित है बच्ची दिव्यांसी को बॉर्वेल से सुरक्षित वाहन निकालने के लिए ओपरेशन युदुस्तर पर चल रहा है मौके पर एम्बूलेंस वाहक एव मेडिकल टीम को पस्तित है कलेक्टर एस्पी दोनों पूरे रिस्क्यू पर मौके पर पस्तित हों नजर बना ही है अभी एक साल तीन महीने की बच्ची जो है ओपन बोर्वेल में नीचे गिरिये ऐसे हमें इंफोर्मेशन मिला है अभी जो उनका रेस्क्यू का ऑपरेशन चल रहा है हम लोग पैरलली एक होल बनाके उसको हम लोग रेस्क्यू ऑपरेशन कर रहा है प्रशासन पोलीस और यह पोट भी दिया है अभी ऑफ सिजन भी दे रहा है और हम लोग का भी आम्यूलेंस आइडवांस लाइशन फिलाया है तो अम लोग ओप कर रहे है कि जल्दी से जल्दी यह उपरेशन क्लियर करें ताकि हम बच्ची को रेस्क्यू करते हैं अभी मेब आरांद फिफ्टीन फी अब लोग उसी पे लगे हैं, आम लोग जल्दी कर लेगे, धन्यबाद.